हेलो फ्रेंड, आपके अपने चैनल standard food Sita में आप सभी का स्वागत है। तो हम आज आप लोगों के साथ शेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी अमेजिंग रेसिपी, जो कि अचार की रेसिपी है। अचार इस तरीके से बनाया हमने जो कि सालों साल ख़राब नहीं होगा, धूप में सुखाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से जब आप अपने घर पर बनाएंगे। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की जानकारी जो है आप लोगों तक पहुँचती रहे। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें मिर्ची लिया, मिर्ची को अच्छे से वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद हमने अच्छे से धूप में सुखा लिया। सुखाने के बाद इसके डंठल निकाल देना, चाहे तो आप डंठल भी रख सकते हैं, पर हमने यहाँ पर डंठल इनके निकाल दिए हैं और इनको अच्छे से हमें धूप में सुखा लेना है। अब यहाँ पर हमने मसाले लिए हैं, एक चम्मच लिया है कलौंजी और मेथी, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं। और जीरा लिया खड़ा हुआ और थोड़ा सा हमने जीरा, धनिया और सौंफ ली है। इनको हमें हल्की ब्राउन कर लेना है, जिससे कि इसकी जो गीलापन है निकल जाए। अब ब्राउन हो चुके हैं, इसको थाली में हमने निकाल दिया। यहाँ पर हमने थोड़ी सी एक चम्मच हल्दी ली है, आप चाहे तो अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। और खटाई हमारी घर पे जो थी उसको हमने इसमें ऐड किया, आप चाहें तो आमचूर का पाउडर ले सकते हैं। तेल को हमने अच्छे से गर्म कर लिया। गर्म करने के बाद इसको हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। तेल गर्म करके डालेंगे तो क्या है, बिल्कुल अचार ख़राब नहीं होगा। और यहाँ पर हमारे मसाले तैयार हो चुके हैं। थोड़ा मोटा ही पीसना है, बहुत ही महीन नहीं पीसना है। इसमें हमें खटाई अपनी इस तरीके से ऐड करेंगे। अगर आप जब आमचूर का जो पाउडर लेते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, पर हमने घर की ही खटाई ली है। ऐसे ही हमें तेल को इसमें मिक्स कर देना। तेल ठंडे होने के बाद ही हमें अचार भरना है, बिल्कुल ठंडा हो जाए जैसे होता है तेल, उसी तरीके से ठंडा हो जाए। अब इसको हमें चीरा लगा लेना है। चीरा लगाने के लिए ऐसे ही हमें सारी मिर्चियों में चीरा लगाकर तैयार कर लेनी है। अब यहाँ पर हमारा जो मिश्रण बनाया था वो भी तैयार हो चुका है मसाला। अब इसमें इस तरीके से हम भर के रख देंगे। ऐसे सारी मिर्ची को हमें भर लेना है। बहुत ही आसानी से भरकर तैयार हो जाते हैं, ख़राब तो बिल्कुल नहीं होते अगर इस तरीके से बनाएंगे। जब आप तेल गर्म करके अचार में, किसी अचार में अगर डालेंगे तो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ये हमारी गारंटी है। क्योंकि जो हमारी जो तेल है वो हल्का पानी डालकर अच्छे जब पिराई होती है तेल की तो पानी डालकर पीसते हैं तो उसमें थोड़ा बहुत पानी का सर्दियापन रह जाता है, इसलिए अचार हमारा ख़राब हो जाता है। गर्म करके डालेंगे तो बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। अचार हमारा तैयार हो चुका है, इसी में हमने गर्म तेल भर दिया है। ठंडा करने के बाद इस तरीके से धूप में सुखाने की भी कोई ज़रूरत नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।